नमस्कार, मैं अक्षिता जैन IMS TODAY में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक सुविख्यात कवित्री जो अपने गीतों और कविताओं के लिए जानी जाती हैं, श्रीमती कीर्ति काले जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है मैम।
Thank you, नमस्कार।
मैम, हम सब जानते हैं कि जो लिखता है वह पढ़ने का भी बहुत शौक़ रखता है, तो बचपन से लेकर आज तक आपके पसंदीदा लेखक कौन रहे हैं?
बचपन से देखिए, हर उम्र के लेखक पसंदीदा बदलते रहते हैं। बहुत छोटी सी थी तो जो हमारे बाल भारती में जो कविताएँ आती थीं वो बहुत अच्छी लगती थी। उठे उठो लाल अब आंखें खोलो, पानी लाई हूँ मुँह धो लो, बीती रात कमल दल फूले, उनके ऊपर भंवरे झूले, चिड़िया चहक उठी पेड़ों पर, बहने लगी हवा अति सुंदर, नभ में ना न्यारी लाली छाई, पेड़ों पर न्यारी छवि पाई, ऐसा सुंदर समय न खो मेरे प्यारे अब मत सो। देखो, पहली क्लास में पढ़ी हुई कविता अभी भी याद है। उसके बाद धीरे धीरे जैसे बड़े होते गए वैसे और शौक़ बढ़ता गया और अपनी पसंद भी अलग होती चली गई। महादेवी वर्मा जी की कविताएं बहुत अच्छी लगती थी, निराला जी की कविताएं बहुत अच्छी लगती थी, प्रेमचंद जी की कहानियाँ पढ़ने में बहुत अच्छा लगता था क्योंकि वो बड़े क्रांतिकारी लेखक थे और उन्होंने समाज के की विषमताओं पर लिखा, तो वो पढ़ने में बहुत अच्छा लगता था। और आजकल मुझे तुलसीदास जी को पढ़ना बहुत अच्छा लगता है।
मैम, आप जिस क्षेत्र में हैं उसमें काम करना इतना आसान नहीं है, ख़ास तौर से एक महिला के लिए इतना आगे आके अपने लिए जगह बनाना बहुत मुश्किल रहा होगा, तो उस सफ़र के बारे में हमें कुछ बताइए।
आ, हाँ, बहुत मुश्किल तो रहा और बहुत आसान भी रहा, दोनों इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि मुश्किल इसलिए रहा कि मेरे क्षेत्र में ही नहीं, कवि सम्मेलन या साहित्य जगत के क्षेत्र में ही नहीं, किसी भी क्षेत्र में आज भी महिलाओं को अपना स्थान बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है और सबसे हर कदम कदम पर ये साबित करना पड़ता है कि मैं हूँ। तो ये साबित करते रहना और उस उसके बाद उस उसे उसका स्थान प्राप्त होता है। तो मैं केवल इतना ही कहती हूँ कि जाने कैसी पसंद रखती हूँ, जाने कैसी पसंद रखती हूँ, हसरतें दिल में चंद रखती हूँ, और लोग हैं इसलिए खफा मुझसे, मैं इरादे बुलंद रखती हूँ। और आसान इसलिए है, आपके आपने जो प्रश्न पूछा उसका उत्तर दूँ, आसान इसलिए है कि अगर कोई महिला, क्योंकि महिलाओं की संख्या हर क्षेत्र में पुरुषों से कम है, तो अगर कोई महिला थोड़ा बहुत भी अच्छा काम करती है तो लोग उसे बहुत हाथों हाथ लेते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं। उसको साबित तो करना पड़ता है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे लोग ऐसे होते हैं जो उन थोड़े से किए हुए कामों को भी बहुत बहुत अच्छी तरह से उसे लेते हैं और उन्हें आगे बढ़ाते हैं।
मैम, हर किसी का कविता लिखने का तरीका अलग होता है, कुछ लोग को बहुत मेहनत करनी पड़ती है, कुछ लोग को अपने आप आइडियाज़ आ जाते हैं। आपका गीत या कविता लिखने का क्या तरीका है?
देखिए, कविता या कोई लेखक होता है उसे बनाया नहीं जा सकता, वो तो ईश्वर प्रदत्त प्रतिभा होती है। किसी भी व्यक्ति को सफल होने के लिए तीन बातें आवश्यक होती हैं, एक तो होती है प्रतिभा, दूसरा अभ्यास और तीसरी ईश्वर की कृपा।
तो प्रतिभा तो जन्मजात होती है, उसे उत्पन्न नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन उसका अभ्यास कर कर के उसे आगे बढ़ाया जा सकता है। और तीसरा, सफल होने के लिए आप में प्रतिभा भी है, आपने बहुत अभ्यास भी किया, लेकिन यश तो केवल ईश्वर के हाथ में होता है। कहते हैं ना कि हानि लाभ जीवन मरण, यश अपयश विधि हाथ, तो वो उसके हाथ में होता है। तो प्रतिभा, आपने जो ये पूछा कि किसी को बहुत मेहनत करनी पड़ती है और किसी को एकदम से आइडिया आ जाते हैं, आइडिया तो एकदम ही आते हैं, लेकिन किसी किसी को मेहनत इसलिए करनी पड़ती है क्योंकि उनको आइडियाज़ नहीं आते, वो दूसरों के आइडियाज़ पर चलते हैं और मेहनत इतनी अधिक करते हैं कि वो बहुत अच्छा अभ्यास करते करते अच्छा कर जाते हैं।
मैम, मेरे अनुसार हास्य लिखना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन आप हास्य कविता भी बखूबी लिखती हैं, तो उसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, कुछ भी लिखना मुश्किल नहीं होता। जब आपके मन में कोई भाव आ जाता है ना, तो उसे लिखना बहुत आसान हो जाता है। हाँ, लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है कि महिलाओं को आ, महिलाएं हास्य कविता में बहुत कम हैं, क्योंकि बहुत तरह की अटकलें लगाई दी, लगा दी जाती हैं। जैसे एक बात ही कहते हैं ना कि हंसी तो फंसी, मतलब हंसने पर भी रोक, हंस दी तो समझ लो कि फंस गई। तो हंसना एक अपने आप में इतना बड़ा, इतनी बड़ी रेमेडी है, रामबाण इलाज है, हर उसका इलाज है बीमारियों का। लेकिन महिलाओं के हंसने पर भी ऐसा नहीं कि किसी ने कह कह कर पाबंदी लगा दी हो, अपने आप ही लग जाती है। वो एक ऐसा शिकंजा कस दिया गया है। लेकिन मैं तो जो मन में आता है वो लिख लेती हूँ। हास्य भी मैंने खूब लिखा है, तो आपको दो पंक्तियाँ सुना दूँ हास्य की। यारों शादी कर लेना ये है मेरी अर्जी, फिर भी अगर न हो तो ऊपर वाले की मर्जी। पत्नी हो तो घर मालिक भी घर दे देता है, दफ्तर से जल्दी छुट्टी अफसर दे देता है। शादी होने पर ही कोई जीजा बनता है, साली के गोरे गालों पर वो गुलाल मलता है। अपने मन से बाहर कर दो शादी वाला डर जी, यारों शादी कर लेना ये है मेरी अर्जी। और कहते भी हैं कि जो हंसता है वो कभी स्वर्ग में नहीं जाता। मेरी बात आपको अटपटी लग रही होगी, लेकिन जो हंसता है वो कभी स्वर्ग में नहीं जाता, बल्कि जहाँ जाता है वहीं स्वर्ग बना देता है।
आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैम। इसी के साथ मैं अक्षिता जैन, कैमरामैन AMAN VERMA के साथ IMS TODAY से।